तो गाइज यह है गलेरिया मार्केट सेक्टर 28 फेस फोर गुरगाओं में उपर से फाउंटेन का नजारा दिखिए जैसे यहाँ पर चारा तरब बैठने का अच्छा बना हुआ है लोग यहाँ पर बैठके अपनी इवनिंग को इन्जॉय कर रहे हैं हम ट्राइ कर रहे हैं मलाई चिकन गोल देखते हैं कैसा है यह भी लजी स्कूट करिया है यह लगाई चट्नी बहुत प्रेस्टी है आप भी आएं तो ट्राइं के लिए जाए है यह वेल्कम बैक टू माई चैनल आइम यूर होस्ट रोएट इस वक्त मैं हूं गलेरिया मार्केट और यह परती है सेक्टर 28 फेस फॉर गुड़गाहों में कि सामने जाव में रोड देख रहे है यह मिलतन कोर्ट रोड़ है अपर करनल कबाव है झाल झाल मार्केट बिजी है बट बहुत जादा रश नहीं है और बहुत कूल एटमस्फियर हो रहा है यहाँ पर देखें यहाँ पर प्लांट्स सेल हो रहा है तो यह इसकी बैक साइड है यहाँ पर तोड़ी दूर दूर पर बैटने का बड़ा अच्छा बनाया है वह सिटिंग्स का अधियर्या में कवर कर चुका हूं यह वाला एरिया भी मैं कवर कर चुका हूं अब चलते हैं इस साइड यह एक्चली बैक साइड है गलेर्या मार्केट की इस अरे ब्रैंच है इसमें उपर फॉर्स फ्लोर पर भी मार्केट है वह भी मैं अभी कवर करता हूं कि साम्सन का शोरूम है कि यह वही रोट आगई है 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 हमिल्टन रोट है हमिल्टन कोल्ट रोट आई गया कि मैं उसी साइड आगया हूं यह सारा मैं भाहर भाहर से गूम रहा हूं यह इसकी फ्रंट साइड है अब मैं आपको इसकी में प्लेस दिखाता हूं जहां पे लोग आते हैं और बैटना बहुत पसंद करते हैं क्योंकि बीच में बहुत अच्छा फॉंटेन मना रखा है कर दोच्छा है आप इसकी साउंड सुनिये ऐसा लगता है जैसे आप किसी रिवर या सी के पास बैठे में हैं कि आये अब मैं आपको उपर का दिखाता हूं कि यह सद्दार जी दिल्ली वाले इनका एक आउटलेट नीचे भी है लजीज फूड के साथ और उपर प्रॉपर आई थेंक रेस्टरेंट है मारकेट उपर किया है डेली बेसिक की साड़ी चीज़ें यहां पर अविलेबल हैं साथ में खाने पीने का सारे आउटलेट्स हैं इस गुड प्लेस जो आसपास रहते हैं लोग उनकी डेली जो नीट्स होती है कि अपर बेफिकली शॉप्स बनी भी हैं जहां जस्को जंगा मिली भी है मही शॉप्स बनी भी है और दैस के लिग्स इयाए propri है क्लिए है आप देख सकते हैं लजीज फूड कितनी बीड़ा यहां पर तो गाए यह है लजीज फूड का चिकिन शौर्मा खा कर देखते हैं कैसा है अब इसको खाते हैं हुआ है हुआ है भाहत लाज़बार पेस्ट है मज़ा आ गया है कि अब अब करनल का बाद के अब एक लेवल अपर एम पी एम काफे हैं काफे एन बार कि अब इसकेंड फ्लूर के आता है अब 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 सब्सें इंपोर्टन चीज जो है वो मैं आप दिखाना चाहता हूं कि यहां पर गलेरिया मर्केट में रेस्ट्रूम भी अबिलेबल है बहुत साफ है यह अब देख से इस रेस्ट्रूम कॉर्णर पर है जस्ट पांटाइन के सामने है अब एल कि यह थे मेरी गलेरिया मार्केट की वीडियो ओप आपको यह अच्छी लगी होगी अगर आपको यह अच्छी लगी को प्लीज लाइक करिए सस्क्राइब करिए चैनल को और शेर करिए थैंक यू